हेलो दोस्तो हमारे यूटूब चैनल सक्सेस लाइफ में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हैं आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तो द्रोपदी भारत की वो पर्थम महला है जिसके पांच पती थे यह वो पांच पूरसों के साथ रमन करती थी लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या आज के लोग यह समझते हैं कि द्रोपदी ने बिभा तो सरिफ अरजुन से ही किया था तो क्या उसका रिष्टा स तभी के साथ नहीं था पांडवों को बारा बरस का बनवास और एक बरस का अज्यातवास मिला था इस दोड़ान पांचों पांडव एक कुम्हार के घर में रहा करते थे और भीक्चावटन के माध्यम से अपना जीवन यापन करते थे ऐसे में भीक्चावटन के दोड़ान उन्हें दुरुपदी के स्वेंबर की सूचना मिली दोस्तो महाभारत में दुरुपदी के चीरहनन की कहानी सभी जानते हैं दुरुपदी पांचों पांडव की पत्नी थी क्या आपको पता है कि ऐसी क्या मजबूरी थी कि दुरुपदी को पांचों लोगों को अपना पती बनाना पड़ा इसके पीछे कोई सराप था या कुछ और वज़ा जाने महावर्थ की इस कथा को पहुत ही परचलित कथा है दोस्तों पुरानी कथाओं के मताबिक दुरुपदी पांचाल राजे के राजा दुरुपद की बेटी थी कहा जाता है कि दुरुपदी का जनम यग कुण से हुआ राजा दुरुपद ने एक बार यग किया था दुरुपदी उससे ही निकले थी उसे इंद्रानी का अवतार भी माना जाता है कहते हैं कि दुरुपदी पिछले जनम में बहुत सुन्दर लड़की थी इसके बाबजू इसे साधी के लिए कोई अच्छा लड मांग लिया सिवजी ने भी बढ़ दे दिया इस तरह उसके पांच पती होने का वर्दान मिल गया राजा दुरुपद ने अपनी बेती की साधी के लिए नवर का आयुजिन किया उसमें पांडव भी ब्रहामन का भेज धारन कर पहुंचे एक यंत्र में बड़ी सी मचली घ अर्जुन ने यह पतियोगिता जीत ली तब जरासंद साले सिशुपाल तथा दुरियधन दूसासन आधिकौरब भी उपस्तित थे उस दोड़न बहुत ही विबाद हुआ क्यूंकि पांचों पांडव ब्रहान भेज धारन कर पहुंचे थे लेकिन शिरी किष्ण के दखल स अर्जुन ने स्वेंबर जीत लिया और दुरुपधि ने उनके गले में माला डाल कर उसे अपना पति माल लिया दोनुं की वही साधी हुई फिर अर्जुन अपनी पतिनी दुरुपधि और भाईों के सथ घर पऊंचे अर्जुन ने अपनी मा कुंटी से कहा की देखो हम क पांचो भाई आपस में पांट्लो द्रासल कुंठी को लगा कि ये कुछ к्हाने की चीज लाए होंगे जब कुंती ने बाहर आकर देखा तो द्रौपदी थी कुंती को अपने बचन पर बहुत पश्टावा हुआ लेकिन वो क्या कर सकती थी दुरोपदी को भी कुंती की बात माननी परी और सभी पांडव की पत्नी बन गई पांच पांडव की पत्नी होने के चलते दुरोपदी को पांच चाली भी कहा जाता है पांचो पांडवों से उसका विवाग कैसे हुआ ये पांचो पांडव की वोपतनी कैसे बन गई ये बहुत लंबी कथा है कहते हैं कि दुरुपदी अपने पिछले जनम में बहुत सुन्दर युपती थी शर्ब गुन संपन होने के कारण उसे योग्यवर नहीं मिल रहा था दोस्तो इसलिए उसने भगवान संकर की तपस्या की और तब संकर जी परकट हुए उस समय दुरुपदी ने हर बड़ाहट में पांच बार बर मांगे इसलिए उसे सिप जी के वर्दान के कारण इस जनम में पांच पती प्राप्त हुए जब भगवान सिप ने दुरुपदी को पांच पती प्राप्त होने का वर्दान दिया था तब वो भी ये जानते थे कि उसे अपने पाँचों पतियों के साथ पत्नी धर्म निभाने में समय स्या होगी इसलिए उन्होंने दौपदी को ये वर्दान भी दिया कि वो पर्ति दिन कन्या भाव यानि कौमार को प्राप्त कर लेगी इसलिए दौपदी अपने पाँचों पतियों को कन्या भाव में ही प्राप्त हुई थी हाला कि कहा जाता है कि संतान को जनम देने के लिए भगवान श्रीकृष ने उसे ये सुझाब दिया कि हर साल वो पांडवों में से किसी एक के साथ ही समय व्यादित करें साथ ही जिस समय वो अपने कक्ष में किसी एक पांडव के साथ हो तो उनकी कक्ष में कोई और पांडव परवेश ना करें यदि कोई पांडव ऐसा गलती से भी कर लेता है तो उसे एक वर्ष का दे निकाला जाता है यानि कि देश से निकाल दिया जाता है माना जाता है कि दुरपदी जो प अनुमती नहीं थी इस नियम को तोड़ने वाले एक साल तक देश से पाहर रहने का दंड था एक वर्या दंड अर्जुन को भुगना भी पड़ा था अर्जुन और दुरुपदी की एक वर्ष की आविदी अभी अभी समाथ हुई थी और दुरुपदी युदिश्टर के साथ एक एक वर्ष का समय शुरू हुआ था अरजुन भूलवस दुरपदी के आवास पर ही अपना तीन धनुस भूलाए पर किसी दुष्ट से ब्रहामन के पसू की रक्षा के दिये ही उन्हें इसी समय इसकी जरूरत परी अताचेत्रिय धरम का पालन करने के लिए तीर धनुस लेने के लिए नियम तोड़ते हुए वो दुरपदी के निवास में गुज गए उस दौरान दुरपदी युदिश्टर के साथ में थे बाद में इसके दर्ण सरूप अरजुन एक साल के लिए राज्ये से बाहर चले और वो अरजुन पर मोहित हो गई ऐसे में वो उन्हें खीच कर अपने नागलोग में ले गई और उनके अनुरोद करने पर अरजुन को उससे विवा करना पड़ा कहते हैं कि दोनों एक वर्ष तक साथ रहें अरजुन नाग कन्या उलपी के मिलन से अरजुन को एक बीरवा पुत्र मिला जिसका नाम इरावान रखा गया दोस्तों दरपधी ने एक एक बडरस के अंतराल से पांचों पांडब के एक एक पुत्र को जनम दिया था लेकिन दुर्भाग्य की इन पांचों पुत्रों को अस्तमा ने मार दिया था एक दिन की बात है पांडव और ब्रहामन लोग आसरम में बैठे थे उसी समय दुरपदी और सत्याभामा भी आपस में मिलकर एक ही जगा बैठे थी दोनों ही आसपास में बाते करने लगी सत्याभामा ने दुरपदी से पूछा बेहन तुम्हारे पती पांडव वजन तुम से हमेशा परसन रहते हैं मैं देखती हूँ कि वे लोग सदा तुम्हारे वस में रहते हैं तुम मुझे भी ऐसा कुछ बताओ कि मेरे सियाम सुन्दर भी मेरे वस में रहे तब दुरपदी बोली सत्यामा भा ये तुछार निये इस्त्रियों के बारे में पूछ रही हो जब पती को यह मालूम हो तो वो अपनी पत्नी के वस में नहीं हो सकता तब सत्याभामा ने कहा तो आप बताएं कि आप पांडवों के साथ कैसे आश्रन करती है उचित परसंद जानकर तब तुरपदी बोली सुनों में अहंकार और काम क्रोध को छोड़ कर बड़ी ही साबधानी से सब पांडवों की इस्त्रियों साहित सेवा करती हूं मैं इर्षा से दूर रहती हूं मन को काबू में रखकर कटू भासन से दूर रहती हूं किसी के भी समक्ष असभायाता से खड़ी नहीं होती हूं बुरी बाते नहीं करती हूं और बुरी जगा पर नहीं बैठती हूं पती के अभी पिरे को पुर्ण संगे समझ कर अनुसरन क करती उनके बैठे बीना स्वय नहीं बैठती जब जब मेरे पती घर में आते हैं मैं घर साफ रखती हूं समय समय पर भोजन कराती हूं सदा साफधान रहती हूं घर में गुप्त रूप से अनाज हमेशा रखती हूं मैं दरवाजे के बाहर जागर खड़ी नहीं होती हूं पत के लिए बस इतना ही दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करयेगा दोस्तों को शेर ज़रूर करियेगा चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को ज़रूर दवाएगा ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गूड बाई एंड थैंक्स फोर वाचिंग माई वीडियो